बहरी दिल्ली के अलिपूर थाना इलाके के खेड़ा का लगाओं में एक बर्फिर लापरवाही एक परिवार के लिए मौत का सबक बन दे दिल्ली में लगातार सर्दी चरम पर है और सर्दी से बचने के लिए लोग अलाव का सहारा लेते हैं तो कई लोग रूम हीटर लगा कर सर्दी से बचने की कोशिश करते हैं जो कि ये उपकरन उन लोगों के लिए काफी लुकसान गायक साबित हो रहे हैं बीती रात भी अलिपूर के खेडा कला गाओं में रहने वले परिवार में सर्दी से बचने के लिए अपने घर में रात को अंगीथी जला कर दरवाजे बंद किये और सोब शायद इस परिवार को नहीं पता था कि इनकी जरा से लापरवाही ये रात उनके जिंदगी की हजबन वाइप की मौत हो चुकी है पुलिस अब इस मामले में लगाता चांवी में जिछी है कि किस कारण आखिरे तुमिट की हो गया बताए जारा लगातर शदी वरने के कारण जो है वो घर में अनीटी लेके आया थे जिससे वह हाथ सेक रहते कहीं ना कहीं सोते हो वक्त परिवार की जो है दम घुटने की वज़े से दो बच्चे एक मियावी भी हजबेंड की मोथ हो गया है मौके पर आप देख रहे हैं लगातर पुलिस के अलाधकरी मौजूद हैं यहां के बीसी पी रेंट के तक कि अफैसल की टीम भी लगातर आ रही है आके कुछ अतास में छांड मिन में जुटी अध़िए है किस तरह का के खोई ना लगातर आप रहे लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा ही अनधादा लगाया जा रहा जहां आलाध करियों के जमाने तो कहीं ना कहीं वह परिवार्ट ने की वज़े से उनकी मुट्ति हो गया है आगे की पूस्ता लगाता जारी है पुर्ज इस माम में में लगा तर इस तरह के अपैसल टीम बगरा जो है वो कहीं ना कहीं चान मीन में जुटी होई है सर क्या कॉल मिली थी अब जी अरूंड सिक्स पॉर्टी एम को ठाना अलिपूर के एक शेटर में कॉल मिली थी इसमें एक आदमी जो है अनकॉंशेस पड़ा है वो बाखिल नहीं रहा है तो मौके पे पीसी आर और यार भी थाने की यार भी पोची थी वहां उन्होंने फिर ख स्किया कि वह अस्बेंड वाइफ और दो बच्चें जी सभी ड़त हो रखी थी अगर थी वहां टिंग वांटिंग होई थी उनके हस्बेंड के मूझ से तो मौके पे क्राइम टिम बुलाई बाती सारी पुलिस टिम पी आई हुई है अभी फरंसी के इंस्पेक्शन सर्क जो डैथ हुई है वो अंगिठी वागरा जला के सोई थे कैसी किस तरह क्या है हां लग तो ऐसी राके पी एक ही खिड़की थी उसी खिड़की को तोड़के अंदर रहा है तो अभी तो यह इनिशल इंवेस्टिगेशन है तो उसमें पी अंगल रूलाट नहीं कर रहा ह झाल